नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों, आज हम एक टॉपिक लेकर आए हैं Static GK का, जहां से आपके UP PET में एक या दो क्वेश्चन बनते हैं और UP PET के ही साथ साथ बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन पेपर बनते हैं जिसमें स्टैटिक का रोल बहुत ज़्यादा होता है। और उसी माध्यम से, उसी आधार को मानते हुए हमने आज की क्लास शुरू की है। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं पुरस्कार और यानी भारत के राष्ट्रीय पुरस्कार और उनकी शुरुआत और उनसे सम्मानित व्यक्तियों के बारे में। तो देखिए, ऐसा होता है कि पुरस्कार एक बहुत ब्रॉड कोर्स है, बहुत बड़ा एक टॉपिक है और इसमें बच्चों को कन्फ्यूजन इसलिए हो जाता है क्योंकि वो अपने परीक्षा के लेवल का नहीं पढ़ते, केवल ऐसा करते हैं कि वो सभी परीक्षाओं के लिए एक सा ही पढ़ते हैं। वह वनडे एग्ज़ाम के लिए भी आईएएस बराबर तैयारी करते हैं और आईएएस के लिए भी आईएएस बराबर तैयारी करते हैं, यानी कि वह कम एफर्ट के जगह भी बहुत ज़्यादा एफर्ट का यूज़ करते हैं। तो दोस्तों, हमें ये देखना है किस पेपर का लेवल क्या होता है और किस पेपर में किस लेवल तक के क्वेश्चन आते हैं। अगर कोई बच्चा है, कोई स्टूडेंट है, तो वो क्या करेगा, अगर किसी भी पुरस्कार को पढ़ना शुरू करेगा तो वह उस पुरस्कार के बिल्कुल जड़ तक पहुंच जाएगा, पढ़ने में उसको रुचि आ जाएगी, उसे लगना लग जाएगा शुरू की बस अगला आविष्कारक यही है, यही मतलब आगे नया आध्यात्म पैदा करने वाला है, ठीक है। उसको ऐसा महसूस होने लगता। अंततः एग्ज़ाम में जाके कुछ नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि वह केवल पढ़ रहा था, उसने बातों को वहाँ से केवल महसूस किया, सीखा, परंतु उसे याद नहीं रख पाया। और ये होता है कि बहुत ज़्यादा डाटा जब हो जाता है तो याद करने में थोड़ी दिक्कत आती है, फिर की पॉइंट नहीं निकाल पाते। तो हम जो बात करने वाले हैं वो पुरस्कारों में बात करने वाले हैं और हम जो शुरू करने वाले हैं सबसे पहले पुरस्कार के बारे में जानकारी करेंगे, वो करेंगे भारत रत्न। भारत रत्न की बात करने वाले हैं हम, ठीक है। और सबसे बड़ा जो हमारा सबसे पहला जो हमारा राष्ट्रीय पुरस्कार है, यानी कि भारत का, भारत का सबसे सबसे ऐसा कह सकते हैं कि बड़ा कह दो भारत का, या भारत का सबसे प्रमुख कह दो, ठीक है, या देश का सबसे बड़ा पुरस्कार कह दो, तो सबसे बड़ा पुरस्कार यही है, पुरस्कार यही है भैया, जिसे हम कहते हैं भारत रत्न। अगर शुरुआत की हम बात करेंगे यहाँ पर, तो शुरुआत की अगर हम इसमें हम बात करने लगे तो उन्नीस सौ चौवन में ये शुरुआत हुई थी। और ये किस क्षेत्रों में दिया जाता है अगर मैं आपको बताऊं तो ये कला, साहित्य, साहित्य, विज्ञान, खेल, विज्ञान, खेल, जनसेवा, ठीक है, इन क्षेत्रों में ये दिया जाता है। ठीक है भैया, अब इसकी आकृति क्या होती है, इसकी आकृति क्या होती है, ये क्षेत्र हो चुके हैं, ठीक है, ये शुरुआत हो चुकी है। तो आप केवल की पॉइंट निकालो इसमें से। आकृति जो होती है वो होती है पीपल पत्ते आकार पर, यानी कैसा, पीपल पत्ते के आकार का होता है, ठीक है, और सूर्य चित्र बना होता है। कैसा चित्र बना होता है, सूर्य चित्र, सूर्य चित्र बना होता है। तो ये है आपका पहला। अगर आ जाए कि प्रथम बार किसे मिला था, प्रथम तो उन्नीस सौ चौवन को मिला था। किस किस को मिला था, तो राजगोपालाचारी के सी राजगोपालाचारी इनको मिला था। फिर इन्हीं के साथ जो मिला था सी राजगोपालाचारी के साथ सर्वपल्ली राधाकृष्णन, सर्वपल्ली राधाकृष्णन को मिला था। तीसरे नंबर पर अगर हम बात करें तो चंद्रशेखर, चंद्रशेखर वेंकट रमन, वेंकट रमन को मिला था। ये तीन व्यक्तियों को मिला था। इन तीनों में भी सबसे पहले किसे मिला था, सी राजगोपालाचारी को मिला था। ठीक है भैया, सी राजगोपालाचारी को यहाँ मिला था। इतनी बात आपने याद कर ली होगी, ठीक है। इतनी थोड़ा इंक डाल लेते हैं जिससे आपको ठीक ठाक लगे। अगर बात करें उन्नीस सौ पचपन में, क्योंकि कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है, उन्नीस सौ पचपन का ही पूछ सकता है भाई, जरूरत रही कि उन्नीस सौ चौवन का ही पूछेगा, तो उन्नीस सौ पचपन में भी पूछ सकता है। अगर हम बात करें तो उन्नीस सौ पचपन में किसको मिला था, तो एक तो थे आपके जवाहरलाल नेहरू, तो पंडित नेहरू जी को मिला था। और एक व्यक्ति थे आ, भगवान दास, क्या थे, भगवान दास, ठीक है। तीसरे व्यक्ति जो थे वो थे शायद मोक्ष मुंडम, मोक्ष मुंडम विश्वरैया, विश्वेश्वरैया, ये थे। तो ये तीन व्यक्ति मिले थे। अब यहाँ से और भी की पॉइंट बनकर आते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आते हैं। पहला मरणोपरांत, पहला मरणोपरांत मरणोपरांत कब मिला था? तो उन्नीस सौ छियासठ में मिला था। कब मिला था? उन्नीस सौ छियासठ में। और किसको मिला था? लाल बहादुर शास्त्री जी को, लाल बहादुर शास्त्री जी को। तो ये भी आपको थोड़ा सा याद रखना है यहाँ तक, लाल बहादुर शास्त्री जी को मिला था, ठीक है। कब मिलता है ये भी पता होना चाहिए, तो 26 जनवरी को, 26 जनवरी को राष्ट्रपति जी, राष्ट्रपति जी जो ये पुरस्कार देते हैं। 26 जनवरी को राष्ट्रपति जी ये पुरस्कार देते हैं। तो फिलहाल में अभी आप इतनी बात याद करो। अगर हम बात करें यहाँ पर तो इंदिरा गांधी जी को जब मिला था, इंदिरा गांधी जी को मिला था तो वो कब मिला था? उन्नीस सौ इकहत्तर में। कब मिला था? उन्नीस सौ इकहत्तर में। दूसरी बात अगर करें इंदिरा मदर टेरेसा, मदर टेरेसा को जब मिला था वो कब मिला था? उन्नीस सौ अस्सी में। कब मिला था? उन्नीस सौ अस्सी में, ठीक है। लता मंगेशकर जी को कब मिला था? लता मंगेशकर, लता जी को कब मिला था? वो मिला था दो हज़ार एक में। कब मिला था? दो हज़ार एक में। तो ये तीन भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इन सभी तीन से बात पूछी जाती है, ठीक है भैया। इन सभी तीनों से बात ज़्यादा पूछी जाती है, इंदिरा गांधी, मदर टेरेसा और लता मंगेशकर। क्लियर इतनी बात। अगर हम बात करें दो हज़ार उन्नीस में, अगर हम बात करें दो हज़ार उन्नीस में, चलो यहाँ लिख देते हैं दो हज़ार उन्नीस में, दो हज़ार उन्नीस में किसे किसे मिला, उसके बाद तो मिला नहीं है। तो भूपेन हजारिका, भूपेन हजारिका को मरणोपरांत मिला, मरणोपरांत मिला भूपेन हजारिका को, ठीक है। नाना देशमुख, नाना देशमुख, इनको भी कैसा मिला? मरणोपरांत मिला। कैसा मिला? मरणोपरांत मिला। और इनके साथ एक व्यक्ति थे जिन्हें हम ना याद रखेंगे, आपके बहुत मतलब इम्पोर्टेंट है, क्या है? प्रणब मुखर्जी, प्रणब मुखर्जी। तो इनको भी ये पुरस्कार मिला था, ठीक है भैया। तो ये दो को मिला था मरणोपरांत और इनको मिला था मतलब जीते जाते, बिल्कुल ठीक है। तो अब यहाँ पर एक बार ये की पॉइंट निकालो, देखो ये ही जो आपके ये इंपॉर्टेंट की पॉइंट है, केवल भारत रत्न से, ठीक है। इससे ज़्यादा अगर याद करोगे तो ऐसा मान के चलो आप अपने आप को भ्रमित कर रहे हो, आप अपने आप को भ्रमित कर रहे हो, इससे ज़्यादा याद करोगे तो। सबसे पहले रिकॉल कर लेते हैं। भारत रत्न भारत का सबसे बड़ा पुरस्कार है, नागरिक पुरस्कार है, ठीक है। शुरुआत जो हुई थी उन्नीस सौ चौवन में हुई थी और उसी समय पर जो है सी राजगोपालाचारी, सर्वपल्ली राधाकृष्णन, चंद्रशेखर वेंकटरमन को मिला था, ठीक है। और ये दो हज़ार छब्बीस सॉरी छब्बीस जनवरी को राष्ट्रपति के द्वारा दिया जाता है। उसके एक साल बाद जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू, भगवान दास और मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया को मिला था। इसके बाद में अगर हम बात करें कि इन ये क्षेत्र कौन सा होता है, तो कला, साहित्य, विज्ञान, खेल और जनसेवा, इन क्षेत्रों में जो है ये दिया जाता है, इन क्षेत्रों में ये दिया जाता है। अगर बात करें पीपल पत्ते के आकार पर सूर्य चित्र बना होता है, ठीक है। इंदिरा गांधी को इकहत्तर में मिला था, मदर टेरेसा को अस्सी में मिला था और लता मंगेशकर को दो हज़ार एक में मिला था। और पहला मरणोपरांत जो मिला था वो किसको मिला था? पहला मरणोपरांत जो मिला था उन्नीस सौ छियासठ में मिला था लाल बहादुर शास्त्री को। ये सारे क्वेश्चन जो है ना एग्जाम में बिल्कुल ऐसा आपको मिलेंगे मोती की तरह, बिल्कुल मोती की तरह मिलेंगे, ठीक है भैया। तो इसके बाद जो है अब हम दूसरा puraskar जो पढ़ेंगे वो कौन सा पढ़ेंगे, तो हम इस तरीके से की पॉइंट बनाएंगे तो ये बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा हमारे, क्योंकि ऐसा होता है ना कि हम क्या है इसका बहुत सारा डाटा पढ़ते हैं बुकों से और फिर वो है उसमें हम भ्रमित हो जाते हैं। भाई बुक के ऊपर लिखा हुआ भी तो ऐसा होता है सभी डिपार्टमेंट के लिए, ठीक है, ये भी तो याद रखना है आपको। तो इसके बाद में जो आपका आता है वो आता है दूसरे नंबर पर पद्म, पद्म puraskar, पद्म puraskar आता है दूसरे नंबर पर, ठीक है। अब देखिए क्या है, ये किसी भी क्षेत्र में, ये क्या होता है, किसी भी, किसी भी क्षेत्र में उत्कृष्ट या विशिष्ट सेवा देने के लिए, विशिष्ट सेवा देने के लिए, विशिष्ट सेवा देने के लिए ये दिया जाता है, किसी भी क्षेत्र में विशिष्ट सेवा देने के लिए जाता है। और ये तीन आकारों में होता है, किसमें होता है, तीन रूप होते हैं इसके, ठीक है। कहने का मतलब यह है पद्म भूषण, विभूषण, पद्म विभूषण, ठीक है। दूसरा होता है पद्म भूषण, कौन सा होता है, पद्म भूषण, और एक होता है पद्म श्री, ठीक है। ये अगर हम बात करें तो दूसरा puraskar होता है बड़ा, भारत का दूसरा राष्ट्रीय बड़ा puraskar, ये तीसरा बड़ा होता है और ये आपका चौथा बड़ा होता है। इसमें भिन्न भिन्न प्रकार से मिलते हैं, करंट में आप इस चीज़ को देख लेना, ठीक है। इसके बाद में आपका वीरता puraskar में आता है। वीरता puraskar हम बात करने वाले हैं तीसरे नंबर पर जो बात करने वाले हैं, हम किसकी बात करने वाले हैं, वीरता puraskar में परमवीर चक्र की, परम वीर चक्र, परमवीर चक्र जो है उसकी बात करते हैं। यह वीरता के लिए, वीरता के लिए प्रथम puraskar है, प्रथम puraskar है, वीरता के लिए प्रथम puraskar है, ठीक है भैया। और अगर बात करें इसमें तो ये किसमें है, थल सेना, थल सेना, जल सेना और वायु सेना, वायु सेना में, वायुसेना में वीरता, आत्मबलिदान, आत्म बलिदान आदि के लिए दिया जाता है, आत्म बलिदान आदि के लिए दिया जाता है। या ऐसा मान लो, या दुश्मन के सामने, ऐसा मान लो दुश्मन के सामने के सामने उत्कृष्ट प्रदर उत्कृष्ट या सर्वोत्तम प्रदर्शन करने के लिए, प्रदर्शन करने के लिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है भाई। और इस पर जो आकृति होती है वो इंद्रव्रज आकृति होती है। किसकी होती है? इंद्रव्रज आकृति, इंद्र वज्र, ठीक है, ये आकृति होती है इसकी। तो ये तो हो गया आपके puraskar यहाँ से, ठीक है। चलो इसके बाद जो बात करने वाले हैं, हम बात करने वाले हैं महावीर स्वामी, महावीर puraskar के, सॉरी महावीर puraskar के बारे में बात करने वाले हैं। महावीर puraskar जो है उसके बारे में बात करेंगे। महावीर puraskar, ठीक है भैया, महावीर puraskar के बारे में बात करने वाले हैं हम। सबसे पहली बात यह है कि यह वीरता का दूसरा सबसे बड़ा होता है, वीरता के लिए दूसरा सबसे बड़ा दूसरा puraskar होता है भैया ये, ठीक है। अगर और बात करके देखें तो यह जल सेना, वायु सेना, यानी कि थल सेना, जल सेना और वायु सेना, वायु सेना में दिया जाता है, तीनों में दिया जाता है, ठीक है। और ये उत्कृष्ट कार्य के लिए दिया जाता है, ठीक है। रही बात वो जो अभी आपने बताया कि आत्म बलिदान, आत्म बलिदान, वीरता और आपका उत्कृष्ट प्रदर्शन, ठीक है, इन सब के लिए दिया जाता है। अगर हम बात करें इसके एक और, एक और तो इसकी आकृति जो होती है पांच कोण, पांच कोण वाला सितारा, ठीक है। दूसरी ओर, दूसरी ओर जो होता है दो कमल, दो कमल होते हैं। क्या होते हैं भाई? दो कमल होते हैं। तो ये हो गई इसकी बात इसकी, ठीक है। तो ये हो गया महावीर puraskar, क्लियर। चलो इसके बाद हम बात जो करते हैं वो किसकी करते हैं, इसके बाद जो करते हैं वीर puraskar की बात करते हैं। किसके बाद? वीर चक्र जो कहते हैं हम, तो किसकी? वीर चक्र। वीर चक्र के बारे में बात कर रहे हैं, क्या है? वीरता का तीसरा puraskar होता है। कौन सा होता है? वीरता के क्षेत्र में तीसरा puraskar होता है, तीसरा puraskar होता है, ठीक है। ये साहस, पराक्रम, पराक्रम, ठीक है भैया, और आत्म बलिदान, आत्म बलिदान के लिए दिया जाता है, ठीक है। आकृति इसकी भी ऐसी होती है, आकृति ऐसी होती है कि एक और एक और पांच कोण बाला सितारा, ठीक है, दूसरी ओर, दूसरी ओर दो कमल, दो कमल होते हैं, दूसरी ओर दो कमल होते हैं, ये याद रखना है। एक होता है अशोक चक्र, अशोक चक्र एक ही होता है आपका, ठीक है भाई। अशोक चक्र में क्या होता है? पराक्रम, साहस, आत्मबलिदान के लिए दिया जाता है, ठीक है, और अत्यंत सराहनीय कार्य करने के लिए दिया जाता है, ठीक है, अत्यंत सराहनीय कार्य करने के लिए दिया जाता है, ये भी याद रखना है। तो ये भी क्या है? अशोक चक्र आता है इसके बारे में। तो किसके? पराक्रम, साहस, सेम यही कंडीशन होती है, कुछ नहीं है। ये चौथा puraskar होता है, इसके बारे में ऐसा पूछेगा नहीं आपको, ठीक है। चलिए अब आते हैं आगे साहित्य puraskar की तरफ। हमने नागरिक puraskar देख लिए हैं, ठीक है, वीर puraskar देख लिए हैं। अब जो हम आते हैं वो किसकी तरफ आते हैं? साहित्य। और साहित्य puraskar में सबसे नंबर एक पर जो बात आता है वो किसका आता है? वो आता है ज्ञानपीठ puraskar की। किसकी बात आती है? ज्ञानपीठ puraskar की बात आती है साहित्य के क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र में सबसे बड़ा, सबसे बड़ा puraskar होता है, बड़ा puraskar होता है, ये सबसे पहली बात है। बाईस भाषाओं में दिया जाता है, बाईस भाषाओं में दिया जाता है, ये भी याद रखना, बाईस भाषाओं में दिया जाता है, ठीक है। साहित्य का puraskar होता है सबसे बड़ा, ठीक है, बाईस भाषाओं में दिया जाता है। अगर हम बात करें तो पहली बार, पहली बार, पहली बार जो है, यानी ऐसे लिखते हो प्रथम, प्रथम जो puraskar था वो उन्नीस सौ पैंसठ को मिला था जी शंकर कुरूप को, जी शंकर कुरूप को मिला था, और ये मलयालम थे, मलयालम भाषा में मिला था इनको। किसे मिला था? मलयालम भाषा में मिला था। ठीक है भैया। और इनकी जो वो थी क्या कहते हैं कृति, वो कौन सी थी उसको बता देता हूँ मैं। ओड कुक्कुस, ओड कुक्कुसल था ये, ओड कक्कुसल, इसे कहते हैं मलयालम साहित्य। मलयालम साहित्य क्या कहते हैं? मलयालम साहित्य कहते हैं। ठीक है भैया। अगर हम बात करें हिंदी में पहला, हिंदी में पहला, हिंदी में पहला puraskar जो मिला था वो उन्नीस सौ अड़सठ में, उन्नीस सौ अड़सठ में पंत जी को। किसे मिला था? पंत जी को मिला था। ठीक है, पंत जी को मिला था। और को, कौन सी कृति पर? चिदम्बरा, ठीक है, चिदम्बरा को मिला था। तो अगर आप ये सुमित्रा नंदन पंत है इनका नाम, अगर आप नहीं याद पा रहे हो तो सुमित्रा नंदन पंत इनका पूरा नाम यह है। ठीक है भैया, तो ये मिला था। अगर यहाँ पे हम बात करें प्रथम महिला, प्रथम महिला जो थी उन्हें किसे मिला था? तो प्रथम महिला यहाँ से लिख लो, प्रथम महिला जो थी वो किन्हें मिला था? आशापूर्ण को मिला था, आशापूर्ण देवी को, आशापूर्ण देवी को प्रथम। और कौन से भाषा में? बांग्ला भाषा में, बांग्ला भाषा में मिला था। तो प्रथम महिला को आशापूर्ण देवी को मिला था बांग्ला भाषा में। प्रथम बार जो मिला था जी शंकर कुरूप को मलयालम भाषा में। और प्रथम हिंदी वाला जो मिला था वो सुमित्रा नंदन पंत को मिला था, चिदम्बरा में मिला था। ठीक है, अगर हम बात करें वर्तमान की, वर्तमान की अगर बात करें तो देखिए पहले एक तो होता सत्तावनवा, ये था सत्तावनवा puraskar, ये तो था 2022 का, 2022 का किसे मिला था? दामोदर मऊजी को, दामोदर मऊजी। ठीक है भैया, अब जो बटेगा वो मिलेगा अट्ठावनवा। तो किसे मिल, किसे नामित किया गया है 2023 में? किसे भैया 2023 में? बी मधुसूद, बी मधुसूदन, बी मधुसूदन को ये मिला है। कौन सी में? कोंकणी, ये तो थे कोंकणी भाषा में, ये सॉरी हाँ कोंकणी भाषा में थे दामोदर कोंकणी। और ये कौन सी भाषा में है? मलयालम, मलयालम। तो ये देख लो वर्तमान भी हो गया यहाँ से, ये वाली कंडीशन जो है बिल्कुल लेटेस्ट भी हो चुकी है, सत्तावनवा अट्ठावनवा। तो ज्ञानपीठ puraskar आपको देख लेना है। ठीक है भाई, चलिए इसके बाद जो हम देखने वाले हैं, एक बार देख लो इसको, सत्तावनवा कब मिला था, कैसे मिला था, अट्ठावनवा कैसे मिला था, पैंसठ वाला आपका हो गया है, अड़सठ में हिंदी में हो चुका है, महिलाओं को हो चुका है। ठीक है, इसके बाद जो हम बात करने वाले हैं वो सरस्वती सम्मान की बात करने वाले हैं। किसकी बात करने वाले हैं? सरस्वती सम्मान की।
ठीक है, सब बातें सीखते चले जाओ, इससे ये याद हो जाएगा आप लोगों का। ठीक है भैया, तो सरस्वती सम्मान, सरस्वती सम्मान, ठीक है, इसके बारे में बात करते हैं। तो उन्नीस सौ इक्यानवे मिला था पहला, उन्नीस सौ इक्यानवे पहला मिला था हरिवंश राय बच्चन को, हरिवंश राय बच्चन को, हरिवंश राय बच्चन को मिला था चार खंडों की आत्मकथा के ऊपर, चार खंडों की आत्मकथा के ऊपर ये मिला था। ठीक है भैया, हिंदी में, हिंदी में मिला था, याद रखना। ये दस वर्षों में क्या है इसका एक्सप्लेनेशन, पिछले पिछले दस वर्षों में में आ, ऐसा मान लो सर्वोत्तम सर्वोत्तम साहित्य कृति, साहित्य कृति पर मिलता है, साहित्य कृति मिलता है। ठीक है, और किसी भी भाषा में, किसमें, किसी भी भाषा में, ठीक है भैया, किसी भी भाषा में यहाँ से। इसके बाद में एक आपका आता है व्यास सम्मान, व्यास सम्मान ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये भी उन्नीस सौ इक्यानवे में राम विलास शर्मा जी को, ठीक है, रामविलास शर्मा जी को मिला था। ठीक है, कौन सा फाउंडेशन देता है इसको, तो के के बिरला फाउंडेशन इनको देता है, के के बिरला फाउंडेशन इनको देता है। ठीक है, और भारत में ऐसा मान के चलो हिंदी भाषा के लिए दिया जाता है, किसके लिए, हिंदी भाषा में पिछले दस वर्षों वर्षों में उत्कृष्ट कृति, उत्कृष्ट कृति के लिए ये दिया जाता है। ठीक है भैया, ये भी थोड़ा सा याद रखना है। और व्यास की अगर हम बात करें तो बत्तीसवां व्यास puraskar जो था, क्या था, बत्तीसवां, बत्तीसवां व्यास puraskar जो था किसे, तो ये ध्यान रखो, पहले के के बिरला याद रखो। ठीक है, तो किसको मिला था जल्दी बताएंगे हम, जल्दी बताएंगे किसे मिला था। अच्छा, मैंने सरस्वती puraskar पहले नहीं लिखा, अब तेईस वाला, अच्छा चलो तेईस वाला ले लेते हैं इसका, तेईस का, तेईस सॉरी दो हज़ार तेईस का सरस्वती, दो हज़ार तेईस का सरस्वती जो मिला था वो किसे, किसे है, वह शिव शंकरी, किसे, शिव शंकरी, शिव शंकरी को मिलेगा और किसमें? तमिल में। ठीक है भैया, तमिल भाषा में। अगर हम बात करें, आप किसकी बात करें? व्यास। तो बत्तीसा व्यास किसे मिला था? ज्ञान चतुर्वेदी को पागल खाने के लिए। किसके लिए? ज्ञान चतुर्वेदी। ठीक है, और कौन सी कृति के लिए? कौन सी कृति? पागल खाना। ठीक है भैया, पागल खाना कृति के लिए ये मिला था। तो अब बताइए आप कितना इजी है इनको याद रखना, कैसे आप एकदम याद रख सकते हो मोस्ट मोस्ट। इसके बाद जो है आप कोई भी चीज़ ऐसी है नहीं है कि आप इसे याद रखोगे, केवल यही puraskar याद कर लो। ठीक है, आपका यहाँ से एग्जाम में जो है मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो अगर सेशन में आया मज़ा तो सेशन के माध्यम से मैं अपने चैनल को जो सब्सक्राइब करो और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। तो अगली वीडियो तक जब तक मिलते हैं और जब तक के लिए जय हिंद।